नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब दोस्तों, मैं हूं Surinder Verma और मैं इस समय जिस लोकेशन में खड़ा हूं ये है talab tillo का हजूरी बाग का एरिया। और आपको इस वीडियो में हम दिखाने वाले हैं 3 मरले में बना हुई खूबसूरत सी कोठी, जिसका फ्रंट जो है 22.5 फुट का है और डेप्थ जो है 36.5 फुट की है, 36.5 की है। और जिसमें हम आपको दे रहे हैं 3 BHK, 3 bedroom, lobby, kitchen और 3 बाथरूम के साथ डुप्लेक्स कोठी दे रहे हैं, जिसमें आपको पार्किंग के लिए भी बहुत बड़ी स्पेस मिल जाएगी और प्राइस बहुत ही नॉमिनल है, 72 लाख में ओनली, 72 लाख में ये आपको पूरा घर हम देने वाले हैं, जो आपको पूरा इनसाइड से टूर करवाएंगे। तो दोस्तों आपको घर के इनसाइड में ले जाते हैं। सबसे पहले हम जो एरिया कवर कर रहे हैं दिखा रहे हैं आपको, मेन गेट से एंटर करते हुए हम आपको दिखा रहे हैं यहाँ पे फ्रंट इसका जो पार्किंग का एरिया है, यहाँ पे आपकी एक सेडान गाड़ी बहुत ही आराम से पार्क हो जाएगी। अगर आपके पास हैचबैक गाड़ी है तो हैचबैक गाड़ी के साथ आप टू व्हीलर जो है वो भी पार्क कर सकते हैं बड़े आराम से। और ये आपके टैक्स वगैरह जो हैं ये भी बने हुए हैं और सामने आप देख रहे हैं यहाँ पे मोटर वगैरह भी जो है बाहर ही लगी हुई है। और इस समय मैं आपको पार्किंग लाइट्स के बारे में दिखा रहा हूँ। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत पार्किंग लाइट्स हैं और रात के समय इसकी जो एलिमिनेशन है बहुत ही खूबसूरत आपको देखने को मिलेगी। ये देखिए मैं आपको दोनों तरफ से जो है लाइट्स वगैरह दिखाना चाहता हूँ। दोनों तरफ जो है पार्किंग लाइट्स हैं, मेन स्विचेस हैं और ये हमने आपको पूरा ऑलमोस्ट एरिया जो है पार्किंग का दिखा दिया मेन गेट से। और अब हम आपको दिखाते हैं इनसाइड का पोर्शन। तो ये आ गया मेन गेट। तो मैडम हमारे साथ हेल्प पे हैं जो हमारा ये पूरा दिखाएंगे यहाँ घर का। सबसे पहले जो एरिया हम दिखा रहे हैं आपको, यहाँ पहुँच गए हैं, ये है लॉबी का एरिया। और आप इसमें देख रहे हैं बहुत ही खूबसूरत जो है वॉल पेंटिंग्स वगैरह हैं, पेंट वगैरह हुआ है। और ये देखिए घर का मेन जो डोर है ये भी बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही एलिगेंट लुक के साथ आपको दिखाया जा रहा है। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का यहाँ पे जो है आप देखेंगे यहाँ पे बहुत ही विड्थ, बहुत ही अच्छी विड्थ के साथ इसको यहाँ पे जो है मेन डोर लगाया गया हुआ है। बेस्ट, बहुत ही बेस्ट क्वालिटी के डोर चूज़ किए हैं। और साथ ही में नेट का डोर भी जो है वो यहाँ पे ऑलरेडी लगा हुआ है। ऑलमोस्ट सारी फिटिंग यहाँ पे हो चुकी है। आपने जस्ट अपने पर्सनल सामान वगैरह लेके आना और यहाँ पे रहना शुरू कर देना है। तो ये मैं आपको दिखा रहा हूँ लॉबी की वॉल पेंटिंग। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत आपको देखने को मिल रही है। और इसी के साथ आपको सीलिंग की लाइट्स वगैरह और सीलिंग के डिज़ाइन वगैरह जो वो भी दिखाए जा रहे हैं। वॉल पेंटिंग के साथ ही ऊपर जो सीलिंग में डिज़ाइन है वो इसके पूरे मैचिंग करते हैं। और ये देखिए ये मैं एक बार फिर से दिखा रहा हूँ आपको।
और अब हम पहुंच जाते हैं किचन के एरिया में। लॉबी का एरिया कवर करने के बाद यहाँ पे आपका सारा जो है ये यूटिलिटी वाले सामान वगैरह जो है सारा किचन का वो भी रख सकते हैं। अदरवाइज एक्स्ट्रा सामान सारा जो है यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं। इन्वर्टर वगैरह यहाँ फिट कर सकते हैं। ये सारा एरिया जो है आपको यूज़ करने के लिए मिलेगा। सबसे पहले हम दिखाएंगे आपको यहाँ पे यूज़ होने वाला किचन। तो ये देखिए खूबसूरत सा जो यहाँ पे एक वॉश बेसिन है। तो ये देखिए मैडम हमें अभी ये इसकी वर्किंग दिखा रहे हैं। उसके बाद हम आपको किचन दिखाते हैं। किचन की ये आप फ्लोरल डिज़ाइनिंग देखिए, बहुत ही मनमोहक है, आपको बहुत ही अपील करेगी, बहुत अच्छा लगेगा यहाँ पे आपको किचन में जब आप जहाँ काम कर रहे होंगे। तो अब हम आपको मॉडुलर किचन की जो है फिनिश दिखा रहे हैं। तो ये देखिए क्वालिटी जो है स्टील की क्वालिटी इस समय आपको दिखाई जा रही है, बिल्कुल स्मूथ स्लाइडिंग है इसके और बहुत बढ़िया तरीके से यहाँ पे बनी हुई। और देखिए इसका सारा जो स्टील की जो फिटिंग है वो दिखा रहे हैं। और उसके बाद इसका टॉप जो है वो भी बहुत ही फिनिश के साथ यहाँ पे वाइट यहाँ पे जो है मार्बल की फिनिश के साथ ये आपको टॉप दिया जा रहा है। और उसके बाद हम दिखाते हैं आपको ये स्पेशल यहाँ पे जो है वॉश बेसिन लगे हुए हैं और इसमें भी आप देखें ग्रिल लगी हुई है जहाँ पे आप बर्तन धो के इनमें सुखाने के लिए रख सकते हैं। ये बिल्कुल नया कॉन्सेप्ट है, तो आप इसको यहाँ से ये निकाल भी सकते हैं जब भी आपकी रिक्वायरमेंट है। और इसी के साथ हम आपको किचन में आपको दिखा रहे हैं लाइटिंग सिस्टम। यहाँ पे भी बहुत ही बेहतरीन जो है डिज़ाइनिंग की गई हुई है। और यहाँ पे भी जो है एक सीलिंग फैन का पॉइंट रखा गया हुआ है। और सामने आप देख रहे हैं यहाँ पे गीज़र वगैरह फिट करने के लिए जो है टैप्स वगैरह ऑलरेडी जो है फिटेड है। और इस स्पेस पे आपकी जो है चिमनी लग जाएगी और ताकि आपकी किचन जो है बिल्कुल नीट एंड क्लीन रहे। ये स्पेस जो है आपकी चिमनी के यूज़ आएगी। और ये देखिए कम्पैक्ट किचन है बट बहुत ही खूबसूरत देखने को मिलती है। कलर कॉम्बिनेशन आप देखिए बहुत ही बढ़िया। और गैस का यहाँ पे जो है पॉइंट रखा गया हुआ, सिलेंडर आपका आउटसाइड में, ये सिलेंडर का एरिया वो हम कटआउट में आपको फिर से दिखाएंगे। हम आपको ले चलते हैं बेडरूम के एरिया में। ग्राउंड फ्लोर पे फर्स्ट बेडरूम में हम आपको ले चलते हैं। इस घर में आपको ग्राउंड फ्लोर पे एक बेडरूम मिल रहा है, एक लॉबी, किचन और एक बाथरूम के साथ। तो ये हम दिखा रहे हैं अब आपको इस रूम का पूरा एरिया। आप इसकी फिनिश देखिए और सामने आपको एक ये LED panel मिल रहा है, ये भी आपको बिल्कुल रेडी टू यूज़ है। और कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया तरीके से इस वॉल में भी आप देखेंगे यहाँ पे वॉल की पेंटिंग बहुत ही खूबसूरत, क्वाइट डिफरेंट, काफ़ी बड़े साइज का वार्डरोब है, फुल साइज का।
ये फ्लोर से लेकर रूफ तक ये देखिए पूरा आपका ये शूज़ वगैरह रखने के लिए बहुत स्पेस बनाई गई हुई है यहाँ पे। और इसके बाद पूरा फुल जो है रूफ टॉप तक जो है अलमीरा बनी हुई है। और उसके बाद हम आपको दिखाते हैं इस बाथरूम में यूज़ होने वाला इंग्लिश कमोड। और ये वॉश बेसिन आ गया यहाँ पे बिल्कुल लेटेस्ट फिटिंग के साथ, शॉवर लगा हुआ है और गीज़र का सारे पॉइंट्स रखे हुए हैं बिल्कुल टॉप फिटिंग के साथ। और इसी के साथ ये आपको एक वॉशिंग एरिया दिखाते हैं और कटआउट है। और ये आ गया आपका सिलेंडर का एरिया। पहले मैं आपको वॉशिंग पॉइंट दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे आपकी ये वॉशिंग मशीन जो है लग जाएगी, यहाँ पे आप वॉशिंग मशीन फिट कर सकते हैं। और सामने आप देख रहे हैं यहाँ पे जो अंदर से आपने आपको दिखाया गैस का पॉइंट, यहाँ आप पाइप फिट करेंगे, यहाँ पे सिलेंडर फिट करेंगे। और इनसाइड में ऑलरेडी जो है अंडरग्राउंड पाइपिंग हमने करवा दी हुई है। और ये सारा एरिया आपका इस पर्पज़ के लिए यूज़ हो जाएगा। वॉशिंग मशीन यहाँ लग जाएगी और साथ में आपका सिलेंडर वगैरह एक्स्ट्रा सामान वगैरह जो यहाँ पे रखा जाएगा। ग्राउंड फ्लोर का पूरा एरिया दिखाने के बाद अब हम आपको ले चलते हैं फर्स्ट फ्लोर के ऊपर। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे खूबसूरत सी रेलिंग, आपको स्टील की रेलिंग दिखाई जा रही है बहुत ही फिनिश के साथ। ये मैं आपको इस समय रेलिंग दिखा रहा हूँ। और स्टेयर्स भी बहुत ही बढ़िया साइज़ की बनी हुई हैं। और अब हम ऑलमोस्ट पहुँचने वाले हैं फर्स्ट फ्लोर के ऊपर। फर्स्ट फ्लोर पे पहुँचते ही छोटी सी लॉबी आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए आपकी छोटी सी लॉबी यहाँ पे आपको मिल रही है फर्स्ट फ्लोर के ऊपर। और यहाँ पे भी आपको सीलिंग के डिज़ाइन वगैरह बहुत ही बढ़िया तरीके से मिल रहे हैं। और ये सामने देखिए आप विंडो। अब हम आपको ले चलते हैं रूम के एरिया में। बहुत ही बढ़िया तरीके से बहुत बढ़िया क्वालिटी के यहाँ पे डोर्स वगैरह यूज़ हुए हैं। एक एक डोर की जो कॉस्ट है 18 से 20 हज़ार के करीब डोर ही डोर जो है। और बिल्कुल बढ़िया क्वालिटी के यहाँ पे लॉक्स वगैरह लगे हुए हैं। और अब हम आपको दिखाते हैं फर्स्ट फ्लोर पे बना हुआ बेडरूम। और ये सामने देखिए आपको ये एक LED panel दिखाया जा रहा है। कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारे जो मैडम है उनके टॉप के साथ ही जो कलर की जो मैचिंग डाली हुई है हमने, वो बहुत बढ़िया साइज़ का ये रूम है। तो एक बार कॉर्नर टू कॉर्नर मैं आपको रूम दिखाना चाहता हूँ। इसमें सीलिंग के डिज़ाइन वगैरह आप देखिए, लाइटिंग सिस्टम बहुत ही बढ़िया तरीके से बहुत खूबसूरत घर बनाया हुआ है। और अब हम आपको इसके साथ अटैच वॉशरूम और ड्रेसिंग का एरिया दिखा रहे हैं। जैसे मैंने आपको ग्राउंड फ्लोर पे रूम दिखा दिया, सेम साइज का यहाँ पे भी आपको ये ड्रेसिंग का एरिया मिल रहा है। और उसके साथ हम आपको ये दिखाते हैं वॉशरूम यहाँ पे इंग्लिश कमोड के साथ लेटेस्ट फिनिश के साथ सारा यहाँ पे फिटिंग हुई है। शॉपर्स वगैरह लगे हैं और टैप्स वगैरह लगे हैं। इंग्लिश सीट के साथ हम ये आपको वॉशरूम दे रहे हैं। और अब हम आपको दिखाने वाले हैं फर्स्ट फ्लोर पे सेकंड बेडरूम और इस घर का तीसरा बेडरूम, थर्ड बेडरूम। जैसे मैंने पहले भी आपको एक्सप्लेन किया, अब हम पहुंच गए हैं फ्रंट के बेडरूम में, फर्स्ट फ्लोर का फ्रंट का बेडरूम। और इसकी डिजाइनिंग जो सीलिंग की देखिए बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही डिफरेंट और कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही प्यारा और बिल्कुल सामने जो है आप देखेंगे कलर इसका जो बाल का है बिल्कुल डिफरेंट ग्रीनिश इसको टोन दी गई हुई है और उसी के मैचिंग में यहाँ पे LED panel बनाया गया हुआ है। और अब हम आपको दिखाएंगे, मैडम ये दिखाइए, आप आगे वॉशरूम दिखाइए, बहुत ही खूबसूरत वॉशरूम है यहाँ पे। तो ये देखिए वॉशरूम यहाँ पे बहुत बढ़िया तरीके से बड़े अच्छे साइज़ के वॉशरूम है, फुल टाइल्स है यहाँ पे जो वॉशरूम में बनी हुई हैं। और ये देखिए लेटेस्ट फिटिंग के साथ हम आपको ये घर दे रहे हैं। और सारे जो यहाँ पे सारे इक्विपमेंट्स वगैरह सारे जो आपके अच्छे तरीके से यहाँ फिट हो जाएंगे। गीज़र वगैरह आप लगा सकते हैं, सब कुछ लगा सकते हैं, फैंस अपनी क्वालिटी के लगा सकते हैं, अपनी चॉइस के लगा सकते हैं। और अब हम आपको दिखाते हैं फ्रंट का बालकोनी का एरिया। तो ये देखिए बालकोनी के एरिया में पहुंच गए हैं सामने। यहाँ पे भी एक टैप लगाया गया हुआ है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और ये स्टेयर जो हैं रूफ टॉप पे चली जाती हैं। और अब हम आपको रूफ टॉप का एरिया दिखा देंगे, यहाँ से आपको पूरा आइडिया हो जाएगा लोकेशन का और आसपास के घर वगैरह वो भी दिखाना चाहेंगे। अब हम रूफ टॉप के ऊपर पहुँच गए हैं। तो ये देखिए एरिया आसपास का बहुत ही खूबसूरत। ये सामने जो है फ्लैट्स आपको नज़र आ रहे हैं, फ्लैट्स के बिल्कुल साथ में लगते हुए एरिया में ये घर बनाया गया हुआ है 3 मरले का। और इसकी प्राइस बहुत ही नॉमिनल 72 lacs में जो घर जो है आपको दे रहे हैं। दोस्तों मैंने आपको 3 मरले में जो बना हुआ घर जो है डुप्लेक्स पूरा दिखा दिया, जिसमें 3 बेडरूम, 3 बाथरूम, लॉबी, किचन और ड्रेसिंग के पूरी फिनिश के साथ हमने आपको दिखा दिया है। प्राइस बहुत नॉमिनल है, 72 लाख, 72 लाख में ये आपको घर दे रहे हैं तालाब तिल्लो के हजूरी बाग के एरिया में। और मैं चाहूँगा कि आप हमारा ये वीडियो जैसे शेयर कर दो, हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, हमारे वीडियो जैसे शेयर करने के लिए बहुत बहुत thank you, धन्यवाद, शुक्रिया।